Earth signs यानी Taurus, Capricorn and Virgo. Let's check what's coming towards you in near future. What's coming towards you in near future? Spirit, please tell me what's coming towards Earth sign Taurus, Capricorns and Virgo in near future. One card please. Wow. <laughs> We have solutions. Wow. बहुत ही खूबसूरत कार्ड आया earth sign taurus, capricorn और virgo आप लोगों के लिए। अगर आप किसी दुविधा में थे, किसी उलझन में थे, किसी प्रश्न का जवाब आपको नहीं मिल रहा था, किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको नहीं मिल रहा था, तो बहुत ही जल, जल्दी सॉल्यूशंस आपकी दिशा में आने वाले हैं। आपको सॉल्यूशन मिलने वाला है अपनी प्रॉब्लम का। बहुत खूबसूरत कार्ड है और शायद आप आप स्वयं इस सॉल्यूशन को ढूंढ लेंगे, निकाल लेंगे। एंड I do think कि आपने पिछले समय में या फिर शायद प्रेजेंटली आप किसी तरह का बैलेंसिंग का काम कर रहे हैं या आप स्पिरिट से या एंजल से आप मदद मांग रहे हैं, तो डेफिनेटली आप बैलेंस में आएंगे, आप मानसिक रूप से संतुलन में आएंगे और ईश्वर की, एंजल्स की मदद से आपको आपकी प्रॉब्लम्स के आने वाले समय में सॉल्यूशंस मिलेंगे। Very nice reading.
सफलता, समृद्धि और सुकून से भरी जिंदगी आज सब है मेरे पास। क्या ये हमेशा से ऐसी ही थी? नहीं। आज से कुछ साल पहले मैं अपनी नौकरी में परेशान थी, अपने स्वास्थ्य से समस्याओं से जूझ रही थी, तनाव में रहती थी और पर्सनल रिलेशंस में शांति बनाने के असफल प्रयास करती रहती थी। उच्च शिक्षा और अच्छे आर्थिक बैकग्राउंड के बावजूद जिंदगी में जैसे कुछ भी मनपसंद नहीं घट रहा था। ऊपरी तौर पर सब कुछ अच्छा था, लेकिन अंदर से जैसे मैं खोखली हुए जा रही थी, खाली हुए जा रही थी। मैं रोज ईश्वर से प्रार्थना करती थी कि मैं एक बेहतरीन लाइफ जीना चाहती हूँ, जिसमें सब कुछ मेरी पसंद का हो, सब कुछ मेरा तय किया गया हो। और एक दिन शायद मेरी प्रार्थना सुन ली गई और अचानक मेरे ध्यान में और बाहर की दुनिया में भी ब्रह्मांड के रहस्य जैसे मेरे सामने खुलने लगे, उजागर होने लगे। मनुष्य को कैसे जीना चाहिए, आनंद पाने का क्या मार्ग है, कैसे मनचाही जिंदगी बनाई जा सकती है। जब मैंने यह खोज शुरू की, एक के बाद एक सुखी जीवन के सिद्धांत मेरे हाथ लगते चले गए। फिर क्या था, रिसर्चर तो मैं पहले से थी ही, खुद पर ही एक्सपेरिमेंट्स करने लगी। जैसे जैसे सफलता के सूत्र मेरे हाथ लगते जाते थे, खुद पर अप्लाई करती जाती थी और देखती थी कि क्या सही है और क्या गलत। तो लगभग दो साल की रिसर्च, अथक प्रयास और निरंतर अभ्यास के बाद आखिरकार मेरी ट्रांसफॉर्मेशनल जर्नी समाप्त हुई और मैंने अपने आप को एक नए अवतार में पाया। अब मैं खुश थी, संतुष्ट और बहुत आनंद में। अवसरों की कोई कमी नहीं थी मेरे पास और बंधी बंधाई जिंदगी और बंधी बंधाई नौकरी की बेड़ियां भी मेरे हाथों और पैरों में से खुल चुकी थी और सारी दुनिया का प्यार, नाम, पैसा, शोहरत सब कुछ मिलने लगा, रिश्ते अच्छे होने लगे। तो मुझे महसूस हुआ कि जो मैंने पाया है उसे खुद तक सीमित ना रखूं, उसे बांटा जाए। एक भरपूर जिंदगी जीने का रहस्य लोगों को पता होना चाहिए।
और फिर जिन तरीकों से मैंने खुद को अपने बेस्ट वर्जन में कन्वर्ट किया, उनको व्यवस्थित करके अपना एक कोर्स बनाया, स्पिरिचुअल हीलिंग कोर्स। इस कोर्स को पिछले एक साल में सौ से भी कहीं अधिक लोगों ने अपनाया है और इसका लाभ ले चुके हैं। अपनी परेशानियों से बाहर निकलकर आज एक खुशनुमा मनचाही जिंदगी जी रहे हैं, जिनके रिव्यूज आप रोज पढ़ते हैं। हीलिंग कोर्स के एडवांस वर्जन को भी अब मैं आप लोगों के लिए ओपन कर रही हूँ, क्योंकि कोरोना के बाद लोगों को ज़रूरत है इसकी। तो अगर अभी तक आपने इस हीलिंग कोर्स का लाभ नहीं लिया है तो ज्वाइन कीजिए और बदल डालिए अपनी पुरानी बोरिंग जिंदगी को। खुद को और अपने अपनों को, जिनको आप प्यार करते हैं, जो डिप्रेशन में है, उनको स्पिरिचुअल हीलिंग का उपहार दीजिए। इस कोर्स को यदि आप पूरा कर लेंगे तो गारंटी देती हूं मैं आपको कि आप अब की तरह नहीं रहेंगे, बल्कि एक बेहतरीन जीवन में प्रवेश करेंगे। जीवन की अब तक की बेस्ट टाइमलाइन पर जंप करना चाहते हैं तो आज ही रजिस्टर कीजिए अपना नाम Mindful Journey के स्पिरिचुअल हीलिंग कोर्स में और शुरू कीजिए मेरे साथ अपनी ट्रांसफॉर्मेशनल जर्नी। अपना बेस्ट वर्जन बनने की दिशा में पहला कदम। व्हाट्सएप कीजिए मेरे office number seven four two four eight three zero three double zero पर आज ही।
देखिए इस पर लिखा है success that comes from objective compromise. मुझे ऐसा लगता है कि कुछ दिनों से आप किसी तरह की जिद पर अड़े हुए थे या ईश्वर आपसे किसी तरह का कोई चीज़ चाह रहे थे, आप नहीं कर रहे थे, आप किसी न किसी तरह के कोई एक ऐसा काम था जिस पर आप अटके हुए थे, डिसीजन नहीं ले रहे थे, आपको पता था कि आपको अल्टीमेटली ये करना होगा या ये डिसीजन आपको लेना होगा या इस डायरेक्शन में आपको जाना होगा, लेकिन आप नहीं जा पा रहे थे, मेंटली प्रिपेयर नहीं हो पा रहे थे किसी काम को करने के लिए। अब फाइनली आप रेडी हो, आपके अंदर से इंस्पिरेशन आ चुकी है और वो काम करने के लिए अब आप रेडी हो। और कुछ जगहों पर अगर कॉम्प्रोमाइज़ भी करने की जरूरत पड़ रही, कहीं कहीं कॉम्प्रोमाइज़ को हिंदी में क्या कहते हैं, आ, कहीं आपसी तालमेल बिठाकर भी किसी काम को करने की जरूरत पड़, पड़ेगी तो आप कर लोगे, आप तैयार हो इसके लिए। सेल्फ कंट्रोल एंड पेशेंस, और आप बहुत सारी चीज़ों में सेल्फ कंट्रोल और पेशेंस करना भी सीख जाओगे, क्योंकि कई बार हमारा गुस्से को हम कंट्रोल नहीं कर पाते, कई बार अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते, इस वजह से भी हम अटक जाते हैं लाइफ में। लेकिन जब आप सेल्फ मास्टरी हो जाती है, इमोशंस और फीलिंग्स पर मास्टरी हो जाती है, तो आप इजीली डिसीजंस ले पाते हो और सॉल्यूशंस भी आपको तभी मिलते हैं जब आप मेंटली, फिजिकली, फाइनेंशियली स्टेबल हो जाते हो। तो I think कि आपके लाइफ में अब स्टेबिलिटी आएगी। पिछले समय में जो भी झंझावत आए थे, जो तूफान आए थे आपकी लाइफ में, थम रहे हैं। आप <clears throat> self control और पेशेंस गेन करें। फॉरगिविंग एंड हीलिंग एनर्जी, आप खुद भी लोगों को माफ़ कर रहे हो या आपके कहीं झगड़े हुए, विवाद हुए तो लोग भी आपको माफ़ कर रहे हैं, आप भी दूसरे लोगों के साथ हीलिंग एनर्जी भेज रहे हो, शायद आपको भी हीलिंग मिल रही है। और तो बहुत ही खूबसूरत कार्ड आपके लिए आया है। This is very promising card, seven of Gabriel, ये भी उसी चीज़ का कार्ड है। I think stand up for your stand up for what you believe in, ये भी सेम आपको बात यही कह रहा है कि जिस चीज़ को आपको करना ही है, जिसको आपको पता है कि यही करना ठीक है, उसके लिए खड़े हो जाइए, काम को करना शुरू कर दीजिए, एक्शन में आ जाइए।
Have confidence, claim your personal power. अपनी कॉन्फिडेंस से पर्सनल पावर को क्लेम करके आप जो भी काम करना चाह रहे हैं, जिस भी, अब ये सभी लोगों के लिए अलग अलग हो सकता है, किसी भी तरह के रिलेशन में या आपके करियर में, जहां पर भी आप कोई डिसीजन पे अटके हुए थे, अब आपको एक्शन में आ जाना चाहिए। कॉन्फिडेंस रखना चाहिए कि आप जो आप जो आप जो डिसीजन लोगे वो डिसीजन ठीक ही निकलेगा। ऐसी एनर्जी आपके लिए निकल कर आई है। One last card for you. Wow, King of Raphael, this is emotional intelligence. पिछले समय में जो कुछ भी घटा है उससे आपने काफ़ी इमोशनल इंटेलिजेंस गेन की है। अब आप काफ़ी मेंटली और इमोशनली बैलेंस हो, प्यार से, फॉरगिवनेस से भरे हुए हो, हील आप हो चुके हो, इमोशनली हील आप हो चुके हो। And yes, it is safe to trust. और शायद पिछले कुछ समय में आपका ईश्वर से विश्वास उठ गया होगा, क्योंकि कुछ ऐसी घटनाएं घटी। डेफिनेटली देखिए यहाँ थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स कार्ड है, हार्ट ब्रेक का कार्ड है। प्रीवियसली मुझे ऐसा लगता है कि आप किसी न किसी तरह के बैड हार्ट ब्रेक से आप गुजरे और इमोशनली इम्बैलेंस हो गए थे, लेकिन अब धीरे धीरे समय के साथ आप इमोशनल बैलेंस में आ रहे हो। आप फिर से यकीन करते हो, खुद में यकीन करना सीख रहे हो, यूनिवर्स पर यकीन करना सीख रहे हो। The ability to accomplish many things at once. और अब आप फिर से एक बार रेडी हो रहे हो बहुत का सारी चीज़ों को एक साथ अपने हाथ में लेकर कंप्लीट करने के लिए। नए प्रोजेक्ट्स अगर आप कुछ साथ में आ, हाथ में रखना चाहते हो तो आप डेफिनेटली हाथ में रख सकते हो, नए प्रोजेक्ट्स पर काम करना शुरू कर सकते हो। फॉलो your creative passion, और आपकी जो क्रिएटिविटी आप जो करना चाहते हो लंबे समय तक, ऐसे कोई क्रिएटिविटी का पैशन है आपके अंदर तो आप उस क्रिएटिविटी के पैशन को भी आप फॉलो कर सकते हो। बहुत बहुत खूबसूरत एनर्जी है। देखिए बॉटम ऑफ the deck आपके लिए थ्री ऑफ माइकल कार्ड है, ये हार्ट ब्रेक का कार्ड है और इस पर लिखा है रिलीज the past. जो कुछ घटा है उसको पास्ट में छोड़ दीजिए। You will grow from this situation. इस सिचुएशन से आप ग्रो करने कर जाओगे अब आने वाले भविष्य में। टाइम हील्स ऑल वुंड, जितने भी घाव होते हैं वक्त उन घावों को भर देता है, ऐसा यहाँ पर कहा जा रहा है। तो earth sign, taurus, capricorn और virgo, पास्ट घावों को भूल जाइए, पास्ट पेन को भूल जाइए। सिचुएशन, इस सिचुएशन में क्या सीखना था, क्या लेसन लेना था वो सीख लीजिए और समय को अपने घावों को भरने के लिए मौका दीजिए। बैलेंस में आइए, हीलिंग कीजिए, एक्शन में आइए और अपनी क्रिएटिव पावर को पहचान कर अपनी क्रिएटिविटी में आप जंप इन कर जाइए। बहुत ही खूबसूरत एनर्जी आई है आ, हमारे taurus, capricorn और virgo यानी earth sign वाले लोगों के लिए। और मैं आपके लिए एक कार्ड निकालूंगी जो आपके यूनिवर्स की तरफ से जो गाइडेंस है, इसके लिए आपके लिए कार्ड निकालती हूँ। One card for guidance for Taurus, Capricorn and Virgo, earth sign people, वृषभ, मकर और कन्या राशि वाले लोगों के लिए one card please.
One card please. Time to go. Wow, देखो फिर से वही बात कही जा रही है, समय आ चुका है, एक जगह टिक कर मत रहिए, अपने रेजिस्टेंस को छोड़ दीजिए and time to go. Imagine, अपनी नई इमेजिनेशंस कीजिए, नई कल्पनाएं कीजिए, भविष्य की सुनहरी कल्पनाएं कीजिए, उन कल्पनाओं को साकार करने के लिए एक्शन मोड में आ जाइए। तो जो कुछ भी पास्ट में आपका जो सोलमेट्स कार्ड भी आप लोगों के लिए definitely beautiful time for love relationships and all kind of relationships I I say. तो और आपकी फैमिली, अच्छी फैमिली में भी आपका गुड टाइम बीते, फैमिली के साथ आपका क्वालिटी टाइम बीते। अपने आप को एक खूबसूरत भविष्य में इमेजिन कीजिए और उस खूबसूरत भविष्य को बैलेंस्ड इमोशन के साथ बनाना शुरू कीजिए। ऐसी गाइडेंस आप लोगों के लिए आ रही है। शॉर्ट एंड स्वीट रीडिंग है, लेकिन प्रिसाइज रीडिंग निकल कर आई है। बहुत कम में बहुत सारी uh, बातें हमको पता चल चुकी है। बहुत कम कार्ड्स uh, के अंदर ही आपको जो जानना था आपने जान लिया है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन कार्ड्स में से एक कार्ड निकालती हूँ आपके लिए कि आपको क्या करना चाहिए। I can change my life. <laughs> Wow, I can change my life by changing my thoughts. जो कुछ भी घटा है अगर उसको लेकर आप बैठे रहोगे तो आप पूरी जिंदगी भी रो सकते हो, कोई नहीं रोक सकता आपको। लेकिन अगर आप अपने विचारधारा को बदल देंगे तो आपके लाइफ भी बदल जाएगी। इस पर लिखा है by choosing a thought that feel slightly better than the thoughts you have been thinking. अभी तक आप जो कुछ भी सोच रहे थे उससे थोड़ा स्लाइटली बेटर सोचना शुरू कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हैं तो मैं आपको ये नहीं कह रही कि आप हंड्रेड परसेंट एकदम पॉजिटिव हो जाइए, लेकिन जितना खराब आप अभी सोच रहे हैं, जितना नेगेटिव आप अभी सोच रहे हैं, थोड़ा सा दो परसेंट, पाँच परसेंट, दस परसेंट उससे बेटर सोचना शुरू कीजिए। You can gradually change the direction of your thoughts. आप धीरे धीरे करके अपने विचारों की श्रृंखला को अलग डायरेक्शन में ले जा पाएंगे। By focusing upon a better feeling thought, the law of attraction will respond to the thought. आप थोड़ा बेटर सोचिए, पहले से बेटर सोचिए, थॉट्स कीजिए, तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी आपको उसी तरह से रेस्पॉन्ड करेगा। And therefore the balance of your thoughts will now improve. और इस तरह से आपकी थॉट्स इंप्रूव होंगी। जब थॉट्स इंप्रूव होगी तो आपकी इमेजिनेशंस इंप्रूव होंगी, और जब इमेजिनेशंस इंप्रूव होंगी तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन की लॉ की वजह से बेहतरीन चीज़ें आपकी दिशा में आने लगेंगी। बहुत बहुत खूबसूरत रीडिंग है। जो लोग इस एनर्जी में हैं बहुत अच्छी बात है। अगर आप इस एनर्जी में नहीं हैं, अपने आप की अपनी पर्सनल हीलिंग शुरू कीजिए, क्योंकि हीलिंग ही वो जरिया है जिसके द्वारा आपके थॉट्स बदलते हैं, आपका थॉट पैटर्न बदलता है, आपके सबकॉन्शियस माइंड की रिप्रोग्रामिंग होती है और आप बेटर विजुअलाइजेशंस कर सकते हैं और लॉ ऑफ अट्रैक्शन का भरपूर फायदा आप उठा सकते हो। वाओ। और मैं लास्ट कार्ड आप लोगों के लिए, I can focus specially upon what I want. फिर अगेन वही बात है, फोकस कीजिए उन चीज़ों पर जो कि आपको चाहिए, ना कि उन पर फोकस कीजिए जो कि आपको नहीं चाहिए। लॉ ऑफ अट्रैक्शन के द्वारा, विजुअलाइजेशन के द्वारा आप और अपने थॉट्स को बेटर करके ही आप अपनी ज़िंदगी को बेटर कर सकते हैं। You are bombarded by thoughts stimulation, क्योंकि हमारी लाइफ में हर दिन हम हमारे साठ से सत्तर हज़ार थॉट्स, साठ से सत्तर हज़ार विचार हम हर दिन सोच रहे हैं और उनमें से जितने विचार पॉजिटिव होंगे उतना बेटर लाइफ बनेगी। सत्तर हज़ार विचारों में से जितने विचार नेगेटिव होंगे उतनी ही आपकी लाइफ खराब होती जाएगी। And so unless you give you attend your attention to what you specially want, you can be influenced by that which is surrounds you. और डेफिनेटली अगर आप सोच विचार कर नहीं सोचोगे तो विचार तो ऑटोमेटिक आए जा रहे हैं, नेगेटिव पॉजिटिव सब तरह के मिक्स्ड विचार आपके लाइफ में आ रहे हैं। तो कम से कम सोचना ही है तो सोच विचार कर डिटरमाइन करके सोचिए कि नहीं मुझे इस इन्हीं चीज़ों के बारे में सोचना है, ताकि आप अच्छी चीज़ों के बारे में सोचेंगे तो अच्छा ही घटित आपके साथ होने लगेगा। Unless you are focusing on what is important to you, you can be stimulated by others thought. जब तक कि आप इस चीज़ में फोकस नहीं होंगे कि आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, तब तक दूसरों के विचार आपको लगातार प्रभावित करते रहेंगे, which may or may not be important for you. दूसरों के विचार, दूसरों की बातें आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं हो, फिर भी आप उन्हीं के बारे में सोचते रहेंगे तो आप अपने विचार कब सोचेंगे, आप वो चीज़ें कब सोचेंगे जो आपको जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और जो करके आपको फायदा मिलने वाला है। इसलिए दूसरों के बारे में सोचना, दूसरों के विचारों पर री, रीथिंक करते रहने के बजाय उन विचारों पर फोकस कीजिए जो आपके लिए ज़रूरी है, जो आपकी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, जिनको इमेजिन करके, जिनको सोच के आप अपनी ज़िंदगी को अच्छा बना सकते हैं। पॉजिटिव थिंकिंग रखने का मैसेज है आपके लिए। taurus, capricorn और virgo इमोशनल बैलेंस में आ रहे हैं, अच्छा समय आ रहा है, नए प्रोजेक्ट की शुरुआत का समय आ रहा है, नए रिलेशंस की शुरुआत का समय आ रहा है, रिलेशंस के अच्छा होने का, रिजुविनेट होने का और हीलिंग का समय है, इसको एंजॉय कीजिए। Thank you very much for watching.
ज़िंदगी का सबसे बड़ा जो चेंज शुरू हुआ वो तब हुआ जब मैं उनके चैनल से जुड़ी और चैनल से जुड़ते जुड़ते मैंने उनसे एक पर्सनल रीडिंग भी ली। आज मैं काफ़ी अच्छी सक्सेसफुल न्यूट्रिशनिस्ट हूँ और बहुत सारे थायराइड पेशेंट का ट्रीटमेंट कर रही हूँ। ये सिर्फ पॉसिबल हुआ क्योंकि जब मैंने उनसे पर्सनल रीडिंग ली तब उन्होंने मुझे बताया कि आप पर्सनल कंसल्टेशन दीजिए, जबकि वो मुझे इतना नहीं जानती थी, लेकिन उन्होंने बोला कि ये आपके कार्ड्स आए हैं और आप पर्सनल कंसल्टेशन दीजिए, ये आपकी डेस्टिनी है, यही आपका सोल पर्पस है, यही आपका एक लाइफ का जो मिशन है वो है। मुझे नहीं यकीन था, लेकिन जब उन्होंने जैसे जैसे उन्होंने कहा, मैंने हिम्मत करके जो है पर्सनल कंसल्टेशन देना शुरू किया और अभी जिस सफलता की मैं ऊंचाई पर हूँ वो उसके लिए मैं पूरा का पूरा श्रेय देती हूँ अपने गुरु को, मास्टर्स को और मैम को।
एक सही टैरो गाइडेंस आपको दे सकता है आपकी समस्याओं से निदान हमेशा हमेशा के लिए। आप इसलिए दुखी, उदास और परेशान नहीं है क्योंकि आपकी किस्मत खराब है, बल्कि इसलिए क्योंकि आपने अभी तक अपने लिए एक सटीक टैरो गाइडेंस कभी लिया ही नहीं है। आपके सबकॉन्शियस माइंड में आपकी सभी समस्याओं के समाधान निहित होते हैं, लेकिन इस सबकॉन्शियस माइंड की विजडम तक पहुंचने का माध्यम है tarot cards. Tarot card reader जो कि डायरेक्ट एनर्जी से कनेक्टेड होते हैं, सोर्स से कनेक्टेड होते हैं, अपनी इंट्यूशन पावर काफी विकसित कर चुके होते हैं, वो आपको मदद करते हैं आपके सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचने में और आपकी समस्याओं के सही सही निदान पाने में।
आप एक टैरो कार्ड के माध्यम से अपनी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर एनर्जीज, अपने आकाशिक रिकॉर्ड्स, अपने सोल इम्प्रिंट एनर्जीज का पता लगा सकते हैं और इस तरह से अपनी समस्याओं के मूल कारणों के पीछे जा सकते हैं और उनको कैसे ठीक किया जाता है इसकी सटीक गाइडेंस भी आपको टैरो रीडिंग के माध्यम से मिल सकी है मिल सकती है। तो अगर आप परेशान हैं और अगर अभी तक आपने अपने लिए एक सही टैरो रीडर का चुनाव नहीं किया है तो बुक कीजिए मेरे साथ एक पर्सनल टैरो सेशन आज ही। व्हाट्सएप कीजिए मुझे seven four two four eight three zero three double zero पर। टैरो रीडिंग के साथ मैं आपको देती हूँ crystal healing products, aroma therapy और स्पिरिचुअल हीलिंग थेरेपी की गाइडेंस भी, साथ ही मंत्र थेरेपी और साउंड थेरेपी, इस तरह के बहुत सारे उपायों के द्वारा मैं आपको इस तरीके से गाइड करती हूँ कि आपकी समस्याएं चाहे कितनी ही जटिल हों, उनको हम आपस में बातचीत करके उनको जड़ से मिटा सकते हैं। तो अगर आप अपने लिए एक टैरो रीडिंग बुक करवाना चाहते हैं या आप एक स्पिरिचुअल हीलिंग करना चाहते हैं तो मेरी टैरो रीडिंग्स को देखिए, उनको देखने, जानने, समझने और परखने के बाद में आप मेरे को आप व्हाट्सएप कीजिए और अपने लिए एक टैरो रीडिंग बुक कीजिए। मेरे क्रिस्टल प्रोडक्ट्स और अरोमा प्रोडक्ट्स की जानकारी के लिए आप मेरे website W W W dot mindful journey dot co dot in पर भी विजिट कीजिए। Thanks for watching.
चल पथिक उस देश जहाँ पर सूरज सा उजाला, चल पथिक उस देश जहाँ पर सूरज सा उजाला। चांद सी शीतलता है हर पल जो फूलों की माला। एक दूजे का हाथ थाम कर आगे बढ़ते जाए, मधुर गीत के गुंजन के संज्ञान के दीप जलाए। भीतर की यात्रा कर ले तू थाम के हाथ हमारा, कठिन राह पर हम बनेंगे एक दूजे का सहारा। उजाले की ओर ले चले, उजाले की ओर ले चले, उजाले की ओर ले चले, उजाले की ओर ले चले। चल पथिक उस देश जहाँ पे सूरज सा उजाला, चल पथिक उस देश जहाँ पे सूरज सा उजाला, मिट जाता है सबके जीवन का अंधेरा काला। सतरंगी सपने हैं जो आंखों में सच हो जाए, हम सब आगे बढ़ते जाए, कभी नहीं घबराए। अपनी मंजिल पालेंगे हम पाके साथ तुम्हारा, आशाओं के आसमान में चमके बन के सितारा। उजाले की ओर ले चले, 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 उजाले की ओर ले चले।